हेलो गाइज, आज अपन बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना के द्वारा CHO की वैकेंसी का अनाउंसमेंट हुआ है, उस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो वीडियो के अंदर शुरू से अंत तक बने रहे और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अभी तक आपने Nurses Hub का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो Nurses Hub का application Google Play Store, Apple Store से डाउनलोड जरूर करें। तो टोटल जो पोस्ट है वो है 1365, जो कि यहाँ पर पूरा डिटेल है। यहाँ पर आ गई है डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर मेंशन है रूरल की, अर्बन की जो पोस्ट है 1365 यहाँ पर टोटल जो पोस्ट है वो दी हुई है। अब इनके लिए गाइडलाइन क्या है कि इसमें MBBS candidate है, BMS candidate है, नर्सिंग के कैंडिडेट है, वो सभी इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब नर्सिंग में बात करें तो ए पे दिया है डॉक्टर जो कि MBBS और BMS है। दूसरा है staff nurse with BSc nursing who are graduated from the academic year 2020 के बाद में, और staff nurse with BSc nursing who graduate before the academic year 2020 and who completed 6 month bridge programme in the community health. मतलब जो कैंडिडेट जिसके पास में CCHN का सर्टिफिकेट है वो भी, और जिसके पास में CCHN का सर्टिफिकेट नहीं है वो भी, सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे। साथ में BMS और MBBS जो कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी के लिए फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सैलरी का थोड़ा डिफरेंस रहेगा, MBBS के लिए अलग रहेगी और जो नर्सिंग जो कैडरे है उसके लिए अलग जो सैलरी इसमें मेंशन की गई है। अब यहाँ पर रिजर्व जो कैटेगरी है उनको अलग से यहाँ पर बेनिफिट दिया जा रहा है एज रिलैक्सेशन के लिए। और यहाँ पर अगर सैलरी की बात करें तो MBBS और BMS को चालीस हज़ार रुपये और MLHP staff nurse को उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये इसमें सैलरी का मेंशन किया गया है। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन है, अलग-अलग के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वालिफिकेशन है, जिसमें कि नर्सिंग स्टाफ की जो क्वालिफिकेशन है जिसमें BSc nursing होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए तेलंगाना स्टेट से, और जिसके पास में 6 मंथ का जो कोर्स है वो कैंडिडेट अपने सर्टिफिकेट के साथ में अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा है जिसके पास में सर्टिफिकेट नहीं है वो कैंडिडेट भी इसके अंदर एलिजिबल रहेंगे। पोस्ट है टोटल है 1365 है और डिस्ट्रिक्ट वाइज इसमें सिलेक्शन है उसके बेसिस पे होगा, और डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर जो पोस्ट है वो मेंशन की गई है। सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहेगा, कंबाइंड परसेंटेज रहेगा, mark obtained in all year. जो ये क्या है कि परसेंटेज बेस पे ये वैकेंसी है होने वाली है कंप्लीट, जिसके अंदर आपकी जितनी परसेंटेज है उस परसेंटेज के बेसिस पे यहाँ पर कट ऑफ है वो तैयार की जाएगी, और उस कट ऑफ के बेसिस के ऊपर आपकी फाइनल जो रिजल्ट है वो यहाँ पर तैयार किया जाएगा।
टाइमलाइन की बात करें तो टाइमलाइन है यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के द्वारा जो नोटिफिकेशन है इशू किया गया था 4 जनवरी 2023, लास्ट डेट रहेगी इसमें 7 जनवरी 2023 और यहाँ पर स्क्रूटनी किया जाएगा 8 और 9 जनवरी 2023 को। ऑब्जेक्शन इसके लिए लिए जाएंगे 10 जनवरी, लास्ट डेट रहेगा रिसिप्ट जो रिसिप्ट की इसके लिए ऑब्जेक्शन के लिए 11 जनवरी, display of the final merit list selection list इसमें 12 जनवरी और conduct counselling and issue of the appointment letter है 13 जनवरी। मतलब एक हफ्ते के अंदर लगभग लगभग सारा काम है कंप्लीट कर देंगे। तो ये बहुत ही सुनहरा अवसर है आप लोगों के लिए, जो कि एक हफ्ते के अंदर आपका सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। तो इससे अच्छा और क्या मौका मिलेगा। 1300 टोटल पोस्ट है, 1365। तो वैकेंसी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे कि जिस कैंडिडेट के पास में तेलंगाना स्टेट का रजिस्ट्रेशन है वो कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है और उस कैंडिडेट के साथ में ज़रूर इस वैकेंसी को शेयर करें। धन्यवाद।